अस्सलाम वालेकूम वरहमतुल्लाव वरकातो हूँ आज सब्सक्राइब है हफ्ते का दिन है और 17 जून 2023 और वक्त है इसवर्ड पांच बई रहे हैं शाम के मैं यहां आया हूँ गोफल बुरुक पार्ग होथ्रोन न्यू जर्सी में यह पार्ग बहुत ही खुबियों से परा हुआ है और बहुत सारी सहूलत हैं यहां पर यह पार्ग जो है तक्रीबन 103 एकर पर मुईत है इसका रख्मा जो है पार्ग पार्ग का 103 एकर है यह बहुत बड़ा पार्ग है और यहां लोग आते हैं तफरी के लिए देखे इस वक भी मौजूद है ये पिलेगराउन में मे यहां पर फुटबाल के भी यह इस किसम के मैदान है और इसके अलावा दिगर चीजें भी इसकी इस्ट्री यह है कि यह 19 सेंचरी में यह बनाए गया है नेच्रेल ब्यूटी है यहां पर लेड़िस के बहुत सारा है यहां मौझूद है वाकिंग और हाइकिंग ट्रेल मौझे जोकिंग के लिए आते हैं यह होत्रोन का टाउन है होत्रोन के लाता है यह टाउन में और यहां पर यह बनाए गया है 19 सदी में मैं अंदर आपको लेकर चलता हूं और आपको बताता हूं इसके अंदर क्या-क्या खूबी है इस वड़ जो है मैंने अपने गाड़ी चुके यहां यह पार्क करी है पार्किंग एरिया भी इसमें बहुत बड़ा पार्किंग एरिया है वागि चुके मैंने यहां मुनासिब समझा के दूसरी भी गाड़ी यह पार्क है तो चले वह यहां ही पार्क कर दी जाए तो मैं आपको अभी अंदर ले चलता हूं इस प कर रहे हैं आज ओफिस ओफ थी तो मैंने कहा कि चलें आपको विजिट कराऊ और यहां अमरीका और नियुजर्शी की अट्रेक्शन और जो जो चीजें इसके बारे में आगाई दूम में आपको आज मैं आपको यह गोफल ब्रुक पार्क में लाए हूँ इसके बारे भी बताूंगा कि यह पार्क का डिजाइन जो क्या है यह उसी एर्किटेक्चर में क्या है जिसने नीयू और मैनेथन में सेंटर पार्क क्या था सेंटर्व पार्क जान बहुत खुष्षरत और बड़े रख्यवद करो भी मुहीत है वहां जर हे सद्रोड इट्रम का भी आपने देखा, भी उनका उटन है उसी पार्क के पास ही तो इस पार्क को भी उन्हें साब ने जुन्होंने सेंटर पार्क डिजशन किया है उन्होंने ही डिजशन किया है इस पार्क को ठंडा ठंडा बत्रील माल है बच्चे बड़े फैम matt आये हैं इंजरे कर रहे है यहां bease बॉल 아। वुट बॉल और तमाम चीजे यहां खेली जा रही है अच्छा इसमें स्विमिंग का भी है स्लाइड भी है और दिगर एक्विप्मेंट भी है बच्चों के लिए भी देखें जूले तो है यहां पर देखें बच्चे भी जूल रहें माशाल्ला मैं उस तरब आपको लिजाता हूँ यह देखें माशाल्ला बहुत ही चार उपर फैमली पिक्लिक के दुर्प आते हैं पिक्लिक भी होती है यहां पर फैस्टिवल भी होते हैं यहां पर और इसके लाभ़ा एजुकेशन के भी बेशुमार प्रोग्राम यहां पर होते हैं आए दिन प्रोग्राम होते हैं चूंकि पार्ग बहुत बड़ा पार्ग है एक सो तीन एकर जो है वो कोई कम नहीं है एक एकर तकरीबन चार अजार आट सुचालिस गरस होती है यह समझों कि पांच जारगस के बराबर होता है एक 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 और यह एक सो तीन एक है तो आपकुद अंदादा लगाएं कि कितना बड़ा पार्ग है यह पैसे काउंटी में आता है यह पार्ग जो है काउंटी पैसे के इसकी और टाउन का नाम है आउतरों कि इस तब आग से यह भी अभी मैं ड्राइव कर गाया हूं तो साथ मेंड के डाइविंग पर ही है मेरे घर से ही बिल्कुल देखे बच्चे कितना जबदस इंजोई कर रहे हैं यह पर जूला जूल रहे हैं यह पैमिली के साथ आए हैं सब लोग कि देखें कि बच्चे इंजोई कर रहे हैं यह कुपसरत हसीन मंजर बेक्ग्राउंड में देखें कितना जबदस्ट हर्याली हर्याली हर जगा ग्रीन रिस ग्रीन रिस हर तरफ आइस क्रीम और खाने पीने के ट्रक भी यह में मुझूद हैं यह देखें यह भी अंदर पार्क के अंदर ही पार्किंग एरिया है इस तरफ भी बच्चे और खेल रहे हैं माशाल्ला इस देखें अमरीका में सबसे बड़ी बात यह है कि लोग तफरी के लिए इविनिंग में जरूर लिकलते हैं सब लोग तफरी के लिए बच्चे बड़े जवान इसी वजह से यह फिट भी रहते हैं यह उसी 85 85 साल के होते हैं खवातीन, मार्क, दजरा, धीते भी हैं और असे लगते हैं कि लिए उससे भी कमेच्च के लगते हैं अपनी फैमिलियों के साथ आएवें, इंजोई कर रहें, मज़े कर रहें और इतना बड़ा पार्ग है, कि इनसान सब जगा बहुत सी अट्रेक्शन हैं मुझूद है, जाता है, इंजोई करता है, मज़े करता है और इसी तरह के हर टाउन में, हर एरिया में पार्ग होते हैं, कई कई एकर पर मुश्तमिल होते हैं यह पार्ग, और देखें कितना दूर दूर लोग मुझूद हैं, हर जगा कुछ ना कुछ इवेंट्स हो रहे हैं, आगे भी मुझे देखें, बहुत सारे कुछ इस्टाल मुझ्छ आरही है, चुछ प्रोग्राम है यहां पटा है कि लोग केस्टीवल यह होते हैं हैं, सब इस जगह होते हैं, यह फ्ल रहता है माशाहाल craving कितना जबर्दस है आँ आप देखें कौछ तरुवihat में अमान ङूरी संस्ट मेंको वैसे लोग seven अब जैसे सारे दर्ग के पत्ते वगेरा सब हिल रहे हैं माशाआल्ला जबर्दस यहां देखें एक नहर गुजर रही है और इस पर यह खुबसुरत सब बिरिज बनाया है यह इस पर की खुबसुरती में और इदाफा कर रहा है माशाआल्ला इस पर की खुबसुरती में और इदाफा हो रहा है देखें मैं आपको लेके चलता हूँ यह बिरिज है पुल है अपना और साथ में यह नहर है छोड़ी सी बल्के यह नहर यहां से गुजरती है तो इन्होंने इसका बड़ा अच्छा यूटिलाइजर्शन क्या हुआ है यूटिलाइज की हुई है इन्होंने तो यह देखे इधर का भी थोड़ा सा व्यू देख लीजिए दूर दूर देखें इस पोड़ से भी लुप्स अंदोज हो रहे है महां मैं आपको यह पूल साइड पे ले चलो खुप्सूरत सा पूल है देखें यह और यह नहर गुजर रही है यहां से यह बहुत दूर सा आ रही है नहर देखें वह सामने पूल भी है यह पूरी नहर बड़ी खुप्सूरत है फिश पी इसमें काफी फिश नजर आती है छोड़ी छोड़ी यह पूल देख रहे हैं यह बच्चे देखें साइकलिंग कर रहे हैं इस पूल से गुजर रहे हैं बच्चे यह देखें कितना हसीन मनजर है खुबसरत और हसीन मनाजिर देखें कुदरत के कितने खुबसरत और कुदरती मनाजिर देखिए आप दिल बाग बाग हो जाता है कितना पीसफूल ठंडा मौसा में यह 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 यहां से गुजर रहा है पापे का ट्रेक बनी वी है सब देखें यह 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 दूसरा हिस्सा भूड का बनाए लकडी का वित्रीन मजबूत और साथ में लोए का भी इस्तमाल वहा हुआ है यहां के उस से देखें मैं आपको यह जो लिखावा है इसके बारे में तब सिला से आगे करता हूं में इस्तमाल बारे में आपकात करता हुआ है इंकमेंड एड बगारा इंकमेंड एड बागारा आपक के इंकमेंड पारे अगरा इनकी इन्होंने जो अमरिकन वार में बड़ी खिद्बात 1757 से इनकी डेट अब बर्थ थी और 1834 में इंतकाल हुआ है तो खिद्बात इनकी बहुत जादा है तो इनको खराज तेहसिल पेश करने के लिए यहां इनकी तसाविर और इस्ति वंगरा लिख दी जाती है वो लोगों को बता जाता है इनके बारे में वाजारा के नाम से यह मुशूर है देखो पाशालला लोगी जो है यह रखी में इनोंने बहुत से ट्रेक बने हुए है सुबह मक्सदिया लोग वाकिंग करते हैं हाइकिंग करते हैं जोगिंग करते हैं आगे कुछ निजिकल टाइब का भी प्रोग्राम हो रहा है के लिए और कितना साफ सूत्रा से कहीं आप कोच्षण में नधार नहीं आए गाप्र निंढ काई हो एक इक bets और यह आठें इसके बावजूद भी यह पार्ग देखें कि कितना नीट खनी है यह भी वर्जिश करने के लिए बनाए गया है यह भी वर्जिश करने यहां पर यह भी यह भी यह डोग पार्क एड़ कोफल ब्रोक यह डोग के लिए मक्सुस क्या गया है देखें यहां से स्माल डोग जा सकते हैं जो छोटी डोग है उसके लिए यह है रूल रेगुलेशन लिखे वे डोग पार्क के देखें यहां पर और यह लाज डोग के लिए यहां पर इस पॉर्शन में लेके आते हैं उस सामने डोग के लिए बीए जुलेशन के जो है न उपर चड़ने के और रखें देखें इस तरह से पार्क जैसा बनाएवा इन डोग के लिए खेल कुद के और सब रखें में देखेंगें यह डोग के देखेंगे इसी तरह यह अंदर डिजर्ट एरिया है वह भी बहुत बड़े रगवे पर है इसमें के जाएंगे तो हिरन भी बहुत सारे मोजुद होंगे नदर आएंगे बहुत सारे हिरन यहां तो हर जगा हीरन हीरन नजर आते हैं और ऐसे अंदर की पॉर्शिल में जाएंगे तो आपको बहुत सारे हीरन नजर आएंगे रोड पे भी आ जाते हैं यह इसलिए जगा जगा रोड पे इसके निशान लगे होते हैं इत्यात करें, यहां से हिरन मुजरते हैं, अल्ला ना करें कि कोई गाड़ी की निचा आ जाए, यहां तो जानूरों का भी बहुत ख्याल रखा जाता है, उनकी जिन्दगी का, और सजा है, जुर्म है यह, इसी जानूरों को खात लगाना, पकड़ना और मारना, बहुत बलंद बलंद दरखते हैं यहां पर दिखे, यह गार्वेश के लिए यहां पर जो आपको सफाई नदर आती है हर जगा, इसकी वज़ा यह है कि लोग पर ऐसे नहीं प्रेकते हैं, ना गरास में, ना यह ट्रेक पर, बलके यहां आके इस पर गार्वेश फेंकते हैं यहां यह ट्रेनिंग दे रही हैं जो लेड़ी उप और उसके कहने पर यह सब पर फार्म कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, माशा अल्ला, बेरी गूद, देखें यहां का व्यू देखें इस तरह, उपर ले जाता हूं में, तिल डाउन, अब क्या बेने यह, देखें, इधर भी टेल डाउन करा और यह अब क्या है, देखें, अभी दूप है, जैसे जैसे इविलिंग होती जाएगी, लोग यहां आते रहेंगे, अब्रेक्ज लूप संत कात प्रस में जा खटेखों अबता लगाई खा जाता है, महाती है उड है। इक गोफर पार्क का दिखे एथलिक फिल्ड है बास्केटबाल कोर्ड है पिलेगराउंड है डोग पार्क है ट्रेल्स है पिकनिक एरिया है बात्रूम है फेमिली आती है इस तरह पूरी पूरी फेमिली देखे पेठे हुए है घर से चीजे बना के लाए है यहां से पर्चेस करते है खापी रहे है कोई फिकर नहीं है पूर सुकूर है सारा पीसफूल है कोई लूटने लाटने का डर नहीं है रात में अकेले यहां से आप निकल जाएं कोई बजाल नहीं है कि आप कोई हाथ लगा सके कोई पूछ सके हैं सब के लिए आम हैं जो चाय आए और जोब लिले कोई बरादरियें रिश्यदारियें कौमियत यह नहीं है कि उसको लोग नहीं मिले का है वीकली सेलरी मिलती है हर अपते है और टाइम भी करें आप से रिक्वेस्ट करेंगे कि कुछ टाइम बढ़ा लो आप पंदरा डालर यह न्यू जर्सी में सिर्फ अनस्किल्ड का है जो सिर्फ ऐसे लेबर का है उसके 15 डालर है बाकि यहां का जो पड़ा लिखा हो यहां का टेक्निकल हो इसकील्ड हो उसके 20 डालर 25 डालर 50 डालर तो डालर और प्रचीज पचास डालर पर हवर ने क्या है यह पर हवर है एक गंटे के तो पंदरा है पंदरा से आप लगा लें कि एक गंटे के हमारे मुल्क के साड़े चार अजार पर हो गए तो चार अजार दो सो लगाने चलें तीन सो न लगाएं तो तीन सो भी हो गया ताभी डालर आज की तारी के तो मेरी गाड़ी आ गई है घरवालों ने चुदके मुझे कहा था जल्दी आ जाना आज एक हमारे हिंदू कम्यूनिटी के फैमिली फ्रेंड्स हैं इनके यह शादी में शादी में साड़े-च्छे सात बज़े खाना शुरू दे दिया जाता है क्या मैं कि सब लोग सुबसे साध बज़े टीमा रात का खाना जो है वो साड़े से साथ बजे शुरू हो जाता है अब मैं अपनी गाली की तरफ जा रहा हूं क्योंकि पार्ग तो बहुत बड़ा है बगर मैं इतना कवर नहीं कर सकता फिर कभी आऊंगा तो आपको ले चलूँगा अभी चलते हैं घर की तरफ चलूँगा आपसे द्राद दूँ बन्देर दू़ेंगा अल्ला नगे बानो आपका अल्ला तो से दौ़ा करता हूं कि अल्ला हमारे मुल्क में भी इमान दार लोग इमान दार से प्रूटिशन और जो ःडारे उनको यहाया और थाके हमारी कौम भी इसी तरह तरकी करे आगे बड़े अल्ला ने इतने वसायल हमारे पाकिस्तान को दिये है मगर सिर्फ कमर्शल की करप्शन की जर्द बाया जाते है चले पिर मैं चलता हूँ गारी में अंदर बेटता हूँ अच्छा स्रावादा जाते हैं